Hello guys, welcome back to our channel. तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं Business Communication. जैसा कि हमें पता है BCA 1st Semester में हमारे टोटल फाइव सब्जेक्ट्स हैं, जिसमें कि हमारा पहले सब्जेक्ट हमारा एक हो गया C Program, सेकेंड सब्जेक्ट हमारा हो गया कंप्यूटर फंडामेंटल, थर्ड सब्जेक्ट हमारा हो गया Business Communication, फोर्थ हमारा हो गया principles of management and last one is mathematics first. ये टोटल फाइव सब्जेक्ट हैं जो कि ऑलमोस्ट सारी यूनिवर्सिटीज़ में यही चलते हैं फ़र्स्ट सेमेस्टर में। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Business Communication. इसके स्टार्ट करने से पहले एक बात और आपको बता दें कि कल एक सितंबर से एक सितंबर से हम BCA 1st Semester के लिए क्लोज कोचिंग क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हम चार सब्जेक्ट पढ़ाएंगे आपको: C programming, fundamental, business communication and principles of management. और ये टाइमिंग का अभी डिसाइड नहीं है, वैसे टाइमिंग शाम में ही रख रहे हैं हम, शाम को सात बजे से रखते हैं हम टाइमिंग, सात पी एम से डेढ़ से दो घंटे की क्लास होगी हमारी, साढ़े सात से लेके साढ़े आठ या नौ बजे के बीच की क्लास होगी। और इसमें जो हमारी फ़ीस है, फ़ीस बहुत मिनिमम रख रहे हैं, बस पाँच सौ रुपये रख रहे हैं फ़ीस जो हमारी है पर मंथ के हिसाब से फ़ीस हमने रखा है पाँच सौ रुपये पर मंथ। और जो हमारा कोर्स है उसको हम तीन से चार महीने में हम ये पूरा कर लेंगे, C Program फंडामेंटल और business communication, principle of management, ये चारों सब्जेक्ट। और जो भी सब्जेक्ट हम पढ़ाएंगे, जो पढ़ेंगे उसमें डेप्थ नॉलेज रहेगा। उसमें हम क्या होगा, हमारा क्लास होगा प्लस आपका डेली बेस पे टॉपिक वाइज होमवर्क रहेगा। इसके अलावा आपको लिए एग्ज़ाम के लिए हम क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कराएंगे, जो पी वाई क्यूज़ आए हुए हैं अभी तक एग्ज़ाम में जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं उस पर हम प्रैक्टिस करेंगे। उसके साथ साथ हमारा जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चन पूछा गया है, जैसे हमारा पीजीटी का एग्ज़ाम होता है, टीचिंग एग्ज़ाम हो गया, टीजीटी का एग्ज़ाम होता है, और भी जो एग्ज़ाम्स हो गए जो हमारे फ्यूचर में काम आएंगे, उस तरीके के क्वेश्चन को हम साथ में सॉल्व करेंगे। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं कोचिंग में, इस बैच, नए बैच में जो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो इस बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, इससे आपको डिटेल मालूम चल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Business Communication होता क्या है? तो अगर बात करें Business Communication की, तो इसका एक आता है कि पहले ये वर्ड कहाँ से आया है। तो एक लैटिन वर्ड है कम्युनिस, मतलब कि Communication करना, ठीक है। तो और इसमें क्या हो गया कि Communication करना, Communication का मतलब ये है कि आ, किसी आ, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अपना फैक्ट या आइडिया आपके पास कुछ है या कोई आपका विचार है, कोई ओपिनियन है, उसको पहुंचाना, इसी चीज़ को Communication बोलते हैं।
कि एक व्यक्ति से अपना आपका कोई विचार हो गया या कोई ओपिनियन हो गया, कोई फैक्ट हो गया, कुछ भी हो गया, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने के ही प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, Communication बोलते हैं। और Communication में जैसे अब कई राइटर अलग अलग हैं जो अलग अलग डेफिनेशन दिए हैं, लेकिन सबका अगर देखेंगे मिला जुला कि एक ही बात है, इंटरचेंज या exchange, sorry exchange exchange of facts, ideas, opinions from one person to another. ये हमारा हो गया फॉर्मल डेफिनेशन। बाकी अगर बात करें ऐसे सामान्य बातचीत की भाषा में तो एक अपने मैसेज को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने के ही प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, Communication बोलते हैं। वो मैसेज हमारा कुछ भी हो सकता है, आ, कोई लेटर का फॉर्म हो सकता है, हो सकता है लेटर हो वो मैसेज, या हमारा हो सकता है कि ओरल, हम जैसे वर्बल बोल रहे हैं, वर्बल हो गया हमारा। और वर्बल में हमारा क्या आ जाएगा, इसमें हम शब्द का इस्तेमाल करते हैं, वर्ड्स का। और एक हमारा आ जाएगा कि बॉडी जेस्चर, बॉडी जेस्चर जैसे हम इशारों में बात करते हैं या अपने सर को हाँ ना में हिलाते हैं, आँख से कुछ इशारा करते हैं, ये हमारे आ जाएंगे बॉडी जेस्चर्स में। इसके बाद लेटर हो गया, ईमेल हो गया हमारा, ये भी Communication के प्रोसेस में आएगा। टेलीफोन हो गया, टेलीविज़न हो गया, रेडियो हो गया, ये सारे हमारे किस में आएंगे, ये सारे हमारे आएंगे Communication के अंडर में। इनके थ्रू हम क्या कर रहे हैं, अपनी बात को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचा रहे हैं, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक अपनी बात को हम पहुंचा रहे हैं। अब आता है उसके बाद डेफिनेशन के बाद आता है हमारा Process of Communication. Communication का प्रोसेस क्या है, ये कैसे काम करता है प्रॉपर। अगर इसको हम अगर स्टेप्स में डिवाइड करना चाहें Communication को तो कैसे डिवाइड करेंगे, तो अगर हम जब इसको स्टेप्स में डिवाइड करेंगे तो पहले हमारा होगा एक सेंडर होगा जो मैसेज को भेज भेज रहा है, वो हमारा सेंडर हो गया। उसके बाद क्या आएगा, एनकोडिंग आएगा। अभी हम बारी बारी से इसको डिस्कस करेंगे। एनकोडिंग हो गया, फिर उसके बाद आएगा हमारा चैनल आएगा, चैनल के बाद आएगा डिकोडिंग आएगा, डिकोडिंग के बाद हमारा रिसीवर आता है जिस व्यक्ति तक हमें मैसेज पहुंचाना है, और फिर लास्ट में चलता है फीडबैक। फीडबैक भी एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है। उसके बाद अब अब इसको बारी बारी से एक एक टॉपिक को डिस्कस करते हैं, एक एक स्टेप को। पहले हमारा सेंडर कौन होगा, सेंडर कौन होगा, वो व्यक्ति जो हमें मैसेज भेज रहा है, जो मैसेज भेज चाह रहा है, वो क्या हो सकता है, एड एजेंसी। जैसे कोई एडवर्टाइज़ कर रहा है अपना, तो क्या करेगा वो, कोई एडवर्टाइज़ कर रहा है तो हमारा क्या हो गया, वो सेंडर कहलाएगा, ठीक है। उसके बाद मार्केटिंग डिपार्टमेंट हो गया। मार्केटिंग डिपार्टमेंट क्या करता है कि हमारी जो हम जैसे मान लीजिए हमारा कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें हम कोई अपना प्रोडक्ट बना रहे हैं या कोई प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो उनको प्रमोट करना, उनका एडवर्टाइज देना, ये सब कौन करेगा हमारा, ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट करता है। तो सेंडर में कौन कौन आ गया कि जो अपने संदेश को दूसरे तक पहुंचाना चाह रहा है, वो हमारा सेंडर हो गया। अब इनकोड क्या होता है, इनकोडिंग। इनकोडिंग में क्या होगा, हमारा जो हमारा आइडिया है, जो हमारा आइडिया हो गया, या हमारा जो फैक्ट हो गया कुछ, या फिर हमारा ओपिनियन हो गया, ओपिनियन हो गया, उसको क्या करेंगे, उसको हम कन्वर्ट करेंगे वर्ड्स में। ये तो अभी तक हमारी क्या है, हमारी माइंड में है, लेकिन अगर किसी तक पहुंचाना है तो हमें उसके लिए शब्दों का इस्तेमाल करना होगा ना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, वर्ड्स का यूज़ करके, वर्ड्स का यूज़ करेंगे, या हो सकता है उसे हम पिक्चर के रूप में प्रेजेंट करें, कोई आर्ट बना के दिखा दे, कोई ग्राफ बना के दिखा दे। तो इनकोडिंग का मतलब ये हो गया कि इन सारे जो आइडिया, फैक्ट्स, ओपिनियन है, इनको किस में कन्वर्ट करना है, वर्ड्स में या पिक्चर्स में कन्वर्ट करना, ठीक। और फिर हमारा आएगा मैसेज, चैनल आएगा, sorry channel, message channel. अब मैसेज का मतलब क्या है कि जो बात हम पहुंचाना चाह रहे हैं, मैसेज में हमारा क्या हो सकता है, यही सारी चीज़ हो सकते हैं, आइडिया, फैक्ट, ओपिनियन, कोई नोटिस वगैरह, ये कुछ भी हो सकता है। अब अगर चैनल की बात करें तो चैनल क्या हो सकता है कि हम कौन सा माध्यम चुन रहे हैं, किस माध्यम से हम अपनी बात को दूसरे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचा रहे हैं, वो माध्यम हमारा क्या हो सकता है। एक तो हो सकता है हमारा वर्बल हो गया कि जैसे हम डायरेक्ट बोल के, वर्बल में भी हमारा क्या हो गया, एक ओरल हो गया, जैसे हम कि मुँह से कुछ बोल के दूसरे को कोई बात बता दें। फिर दूसरा हमारा क्या हो सकता है कि रिटर्न में हो गया, रिटर्न में हमारा कैसे होगा, रिटर्न में हमारा लेटर हो गया, ठीक है। और हमारा क्या हो सकता है, ईमेल के थ्रू हम मैसेज किसी को पहुंचा सकते हैं। और हमारा कैसे पहुंचा सकते हैं, टेलीविज़न पे हम कोई एडवर्टाइज चला दें या कोई नोटिस चलवा दें इस तरीके से। और हमारा क्या हो सकता है, रेडियो हो गया। और इसके अलावा हमारा आजकल जो ट्रेंडिंग में है हमारा डिजिटल मार्केटिंग वाला concept, digital marketing. Digital marketing में क्या हो गया हमारा, डिजिटल मार्केटिंग में क्या होगा, हम अपना ऐड किसके थ्रू चला दें, हमारा यूट्यूब के थ्रू हमारा जो एडवर्टाइज चलता है, फेसबुक के थ्रू हम एडवर्टाइज चला दें, इंस्टाग्राम के थ्रू हम चला दें अपना एडवर्टाइज। इसके अलावा हम किससे चला सकते हैं, ट्विटर से चला दें। इस तरीके से बहुत सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशंस, प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, अपना एडवर्टाइज चला सकते हैं। तो हमारा ये भी क्या हो गया, एक मीडियम हो गया, ठीक है। और इसके अलावा मीडियम की बात करें तो टेलीफोन हो सकता है, फैक्स हो सकता है, इस तरीके के सारे ये हमारे किस में आएंगे, हम इसके चैनल में आएंगे। चैनल मतलब कि किस माध्यम से हम अपने मैसेज को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचा रहे हैं। उसके बाद आता है डिकोड। डिकोड का मतलब हो गया कि सामने वाला जो हम जो जो बात बोल रहे हैं या जो हम उसको लेटर दिए हैं या ईमेल भेजे हैं, अपना एडवर्टाइज चला रहे हैं, वो उसको कैसे समझ रहा है, मतलब अपने तरीके से इंटरप्रेट करेगा अपने समझने के लिए। कि जैसे हम किसी को कुछ समझाते हैं ना कि वो समझ गया, उसका समझने का तरीका अलग अलग हो सकता है, तो उसको क्या बोलेंगे, डिकोड करना। अब जो समझ रहा है बातों को तो डिकोड कर रहा है।
फिर उसके बाद आता है लास्ट में हमारा रिसीवर। रिसीवर कौन होता है? रिसीवर क्या होगा, हम एडवर्टाइज चला रहे हैं तो कस्टमर होगा या कंज्यूमर होगा। और अगर नॉर्मल वे में बात करें तो रिसीवर क्या है कि दूसरा व्यक्ति जिससे हम बात कर, कर रहे हैं, जिसके, जिसको हम अपना मैसेज सुना रहे हैं या जिस तक हम अपना मैसेज पहुंचाना चाह रहे हैं, वो हमारा कौन हो जाएगा, रिसीवर हो जाएगा हमारा। इसमें दो इम्पोर्टेंट ये है कि एक तो Communication किसके किसके बीच में होगा, एक सेंडर होगा हमारा, एक रिसीवर होगा। इन्हीं दोनों के बीच में क्या होगा, हमारा Communication चलेगा। अब जैसे क्या होगा कि फीडबैक देने का ऑप्शन तो हर जगह नहीं है, लेकिन Communication की बात करें जैसे टीवी में, रेडियो में फीडबैक देने का नहीं है, लेकिन अगर जैसे हमारा लेटर हो गया, ठीक है, और कभी-कभी क्या होता है एडवर्टाइज जैसे यूट्यूब फेसबुक वगैरह देते हैं, उस पर भी फीडबैक का ऑप्शन रहता है। और हमारा जैसे ईमेल हो गया, ओरल कोई अगर बोल रहा है तो हम क्या करते हैं, कुछ अपना हाँ या ना में बोलते हैं ना, उससे सहमत है कि नहीं सहमत है, या हमें समझ में आया नहीं समझ में आया, तो क्या है इसमें ये फीडबैक है। फीडबैक हमारा कहाँ से होता है, रिसीवर टू सेंडर। रिसीवर क्या करेगा, फीडबैक प्रोवाइड करेगा सेंडर को। तो इस तरीके से देखें तो ये जो हमारा टोटल ये, ये प्रोसेस है Communication का, इस तरीके से स्टेप्स में काम करता है। इन सबके बीच में एक हमारा आता है नॉइज़ इन्फेरेंस। नॉइज़ का मतलब होता है डिस्टर्बेंस। अब हो सकता है हम कोई बात किसी अपने फ्रेंड से कर रहे हैं, किसी को, अ, किसी से मतलब हम कोई बात अपना बता रहे हैं या कुछ है कि जिस टॉपिक पर हम डिस्कस कर रहे हैं, तो बीच में हमारा फ्रेंड आके टोक दे हमें, तो क्या हो गया, एक फ्रेंड हमारा क्या हो गया, इसमें नॉइज़ हो गया। अब जैसे क्या हो गया कि हम कोई, अ, मान लीजिए कुछ हम देख रहे हैं, कोई, अ, जैसा हम अभी हम लेक्चर हम पढ़ा रहे हैं, बीच में हमारा एडवर्टाइज आ गया, तो एडवर्टाइज क्या हो गया, हमारा एक नॉइज़ का काम कर रहा है। टेलीफोन पे हमारा क्या हो सकता है, जैसे कॉल डिस्कनेक्ट हो गई या कॉल, अ, कॉल पे आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, तो इस तरीके से ये भी हमारे क्या हो सकते हैं, नॉइज़ में आ गया। नॉइज़ का मतलब हो गया एक तरीके से कि बीच में जो डिस्टर्ब कर रही हैं चीज़ें, वो हमारा आएगा नॉइज़ में, वो थ्रू आउट द प्रोसेस चलता है, ठीक है। तो ये हमारा था Process of Communication. तो उम्मीद करता हूँ कि आज के क्लास में मैंने आपको जितना बताया है आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे भी Business Communication के लिए, Business Communication और, और भी जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए, अभी मैं फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए सोच रहा हूँ, तो फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए और भी सारे वीडियोज़ आने वाले हैं। बाकी आपको जो मैंने आज बताया है इसमें कहीं कोई कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये पसंद आया वीडियो तो वीडियो लाइक करिए और अपने दो फ़र्स्ट सेमेस्टर के जितने भी फ्रेंड्स हैं, दोस्त हैं, उनके साथ शेयर करिए। नए हैं अगर तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली क्लास में। और इसके अलावा जो मैंने बताया कि कल से मैं हमारा पेड क्लास स्टार्ट हो रहा है, जिसकी फ़ीस हम रख रहे हैं पाँच सौ रुपये ओनली पर मंथ के हिसाब से है, पाँच सौ रुपये पर मंथ, जिसमें हम आपको चार सब्जेक्ट कवर करेंगे फ़र्स्ट सेमेस्टर के। क्लास की टाइमिंग होगी सात बजे से लेके साढ़े आठ, ये डिपेंड करता है टॉपिक पे, ये नौ बजे तक भी जा सकता है। और क्लास जो हमारा होगा वीक में मंडे टू लेके मंडे टू फ्राइडे होगा, पाँच दिन क्लास होगी हमारी। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अ, अ, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू. और हाँ, आपको ये जो मैंने पढ़ाया है इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पे BCA with Darpan वहाँ पे आपको क्या होगा, ये पीडीएफ मिल जाएगा। मैं अभी क्लास के बाद पीडीएफ डाल दूँगा, तो वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और आप Telegram चैनल पर जुड़ेंगे तो उसमें और सारे आपको पीडीएफ वगैरह मिलते रहेंगे।